ओम शान्ति एक आग्र हो जाएंगे अपने आत्मिक स्थिती में अनुभव करेंगे मैं आत्मा एक चमकता सितारा स्थित हूँ अपने बुरुकुटी के मध्य में संपूर्ण सोल कॉंशियस स्थिती में मैं स्थित हो चुका हूँ अभी हम पहला संकल्ब करेंगे मैं मास्टर सर्वशक्ति मान आत्मा हूँ मैं मास्टर सर्वशक्ति मान हूँ परमात्मा की संतान मैं उनकी संतान मास्टर सर्वशक्ति मान जहां परमात्मा शक्तियां साथ होते हैं वहां हर कार्य निर्विग्न सफल होता है अभी हम दूसरा संकल्ब करेंगे मैं सफलता मूरत हूँ मैं विजई हूँ मैं सफलता मूरत हूँ मैं विजई हूँ संपूर्ण फिलिंग में इस अनुभव में सेट हो जाए कि हां मैं सफलता मूरत हूँ अपनी सफलता को विजईलाइज करें संपूर्ण 100% successful देखेंगे उस घटना को जो हम अपने जीवन में चाहते हैं संपूर्ण अनुभूती में स्थित हो जाए इसी से connected हम तीसरा संकल्ब करेंगे मैं संपूर्ण सुखी हूँ मैं जीवन में सफलता पा चुका हूँ मेरा जीवन संपूर्ण सुखी है विज्वलाइज करेंगे मैं संपूर्ण सुखी हूँ मैं तन से सुवस्थ हूँ मैं संपूर्ण निरोगी हूँ मन से शक्तिशाली हूँ और धन से भरपूर हूँ मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ मैं सफलता मुरत हूँ मैं संपूर्ण सुखी हूँ अपने आत्मिक स्थिती में स्थित होके पाँच बार हम रिपीट करेंगे मैं मास्टर सर्वशक्तिमान हूँ मैं सफलता मुरत हूँ मैं संपूर्ण सुखी हूँ मैं मास्टर सर्वशक्तिमान हूँ मैं सफलता मुरत हूँ मैं संपूर्ण सुखी हूँ मैं मास्टर सर्वशक्तिमान हूँ मैं सफलता मुरत हूँ मैं संपूर्ण सुखी हूँ मैं मास्टर सर्वशक्तिमान हूँ मैं संपूर्ण सुखी हूँ मैं मास्टर सर्वशक्तिमान हूँ मैं सफलता मुरत हूँ मैं संपूर्ण सुखी हूँ रात को सोने पूर्व दस मिनिट हमें ये अभ्यास करना है हम इस अभ्यास को कॉमेंटरी द्वारा भी कर सकते हैं या मन ही मन स्वयम संकल भी कर सकते हैं रात को सोने पूर्व हम जो ये संकल्प करेंगे उसका प्रभाव रात भर नींद में रहेगा और सवेरे उठते ही हमारा मन इन संकल्पों में स्वतह एकाग्र होगा जैसे जैसे हम इस अभ्यास को रेगिलरली करते जाएंगे हम अनुभव करेंगे कि येस मैं इन संकल्पों का निर्मान कर रहा हूं वैसी वैसी घटनाय सफलता मुझे अपने जीवन में मिलती जा रही है इस प्रैक्टिस को 21 दिन रेगिलर करने से यह प्रैक्टिस नैचरल बन जाएगी और धीरे धीरे हम इसके अधबुद रिजल्ट्स देखेंगे ओम शान्ति प्रैक्टिस नैचरल बन जाएगी